17 फर्वरी को समाजवादी पार्टी की उत्तरपिदेश के करहल में बड़ी जनसभा थी रैली थी करहल वही विधानसभा सीट है जहां समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखलेश यादव इस बार चुनाव लड़ रहे हैं इस्रैली की जमकर चर्चा रही क्योंकि अखलेश यादव के साथ साथ यहां मुलायम सिंग यादव और शिवपाल सिंग यादव भी मौजूद थे करीब पान साल बाद यादव परिवार की ये तीनों सदस से एक मंच पर एक साथ दिखे इससे पहले दोजा सत्रा विधान सभा चुनाओ के पहले तीनों एक साथ हाए थे इधर फैमिली री यूनियन की खबरें और तस्वीरें आई उधर एक तस्वीर पर सोशल मीडिया मज़े लेने लगा रोशो के वक्त की इस तस्वीर में शिवपाल मुलायम के सोफे के हथे पर बैठे हैं यूजर मज़े ले रहे हैं कि अखलेश यादव की गाड़ी में चाचा शिवपाल को बैठने की भी ठीक जगर नहीं दी गई खैर फिलहाल हम बात करेंगे शिवपाल यादव की वो कौन है और उत्तरप्रदेश की सियासत में उनका क्या किरदार रहा है 16 फरवरी 1955 को इटाबा के सैफ़ाई में पैदा हुए शिवपाल सिंग यादव मुलायम सिंग यादव के छोटे भाई हैं कानपूर और लकनव से पढ़ाई की और फिर मुलायम सिंग यादव के साथ हो लिये मुलायम की राजनीती को उपर तक ले जाने में शिवपाल की एहम भूम का रही है और ये बात सारजनिक मंचों से कई कई बार मुलायम कह भी चुके हैं 2017 विधान सभा चुनाओ के बाद जब यादव परिवार में अलगाओ की स्थिति आने लगी तो मुलायम ने एक सभा में कहा था कि मैंने और शिवपाल ने समाजवादी पार्टी के लिए लाठियां खाई हैं ये जो लड़के अकलेश भाईया अकलेश भाईया चला रहे हैं वो एक लाठी भी नहीं खापाएंगे वहीं शिवपाल भी आज तक सभा के नेता जी की कही एक एक बात का कड़ाई सभालन करते हैं इससे पता चलता है कि मुलाइम की राजनीती में शिवपाल का किरदार कितना बड़ा है उनका योगदान कितना बड़ा है और दोनों भाई एक दूसरे को कितना मानते हैं सपा से अलग होने के बाद शिवपाल ने प्रगत शील समाजवादी पार्टी लोहिया यानी प्रसपा पार्टी बनाई अब 2022 विधान सबा चुनाओ से पहले प्रसपा और सपा साथ साथ हैं यानी चाचा वदीजे भी साथ साथ हैं खाली में एक मिजी चैनल को दिया इंटर्वी के दौरान शिवपाल यादो ने कहा था कि अखले शियादाव को मैं अपना निता मानता हूँ और उन्हें 2022 में उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री भी बनाएंगे अगले शियादाव ने चाचा शिवपाल को टिकेट के साथ चुनाव चन साइकल आवंटित कर दिया है तो इससे साफ हो गया कि शिवपाल सपा के चिन्ह पर चुनाव लड़ेंगे इटावा की जस्वंत नगर विधान सभा सीट यूँ भी मुलायम परिवार की एक परंपरागत सीट रही है शिवपाल यादव इस सीट पर 1996 से लगातार जीत रहे हैं अब तक वे 5 बार विधायक रह चुके हैं वहीं इस सीट से सपा के संड़क्षक मुलायम सिंग यादव भी 7 बार जीत कर विधायक बन चुके हैं NBT Online की रिपोर्ट